जी हाँ, आपने बिल्कुल ही सही समझा। आज मैं skin whitening के बारे में आपके साथ ये वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर से कर देना। आप देख सकते हो सारी ही चीज़ें हमें घर पे मिल जाएगी ये रेमेडी बनाने के लिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है कॉफ़ी। कॉफ़ी जो हर घर में अवेलेबल होती है, क्योंकि ये हमारे हेल्थ के लिए, हमारे फेस के लिए, हमारे हेयर के लिए, स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और बहुत ही आसानी से कम पैसों में भी मिल जाएगी। आप एक से ले लेना। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कोलगेट। कोलगेट जो है हमारे दांतों को जिस तरह क्लीन करता है उसी तरह हमारे हाथ, पैर, नेक, गर्दन को भी क्लीन करेगा। और अब जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो आपको इनो या तो खाने वाला सोडा ऐड करना है। मैंने यहाँ पे इनो ले लिया है एक चम्मच। ये इनो ये इनो जो है वो हमारे फेस पे हमें बिल्कुल ही नहीं लगाना है। ये हमारे हाथ, पैर, नेक पे लगाना है ताकि हमारे हाथ पैरों में जो भी गंदगी है वो दूर हो जाए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी लेमन। हाँ, लेमन जो है ना उसमें सिट्रिक एसिड होता है, ब्लीच का काम करता है, तो हमारे हाथ पैरों में जो भी धूल मिट्टी गंदगी जमी होगी वो आसानी से दूर हो जाएगी। आप देख सकते हो अच्छे से बबल आ गए हैं। उसी तरह हमारे स्किन से ये मेल गंदगी जो है वो ये दूर कर देगा। तो आपको लेमन को बिल्कुल ही स्किप नहीं करना है। ये जो है ऑप्शनल है, मैंने विनेगर डाला है, अगर आपके पास है तो आप एक या दो बूंद इसमें डाल दीजिएगा, मगर ये ज़रूरी नहीं है कि मैंने डाला तो आपको भी डालना ही है। आप लेमन डाल दीजिएगा, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिल जाएगा। और इसे आप फेस पे बिल्कुल ही नहीं लगाना। आपकी स्किन जहाँ जहाँ पे भी डल है, हाथों में, पैरों में, नेक पे, बैक पे, पूरी पीठ पे भी लगा लीजिएगा। आपकी स्किन अगर बॉडी जो है वो डल है तो आप लगाइए। वैसे तो कुदरत ने जो भी स्किन दी है वो स्किन हमारे लिए बेहतर ही होती है, उसमें हम कोई डिफरेंट या अच्छा चेंज कलर नहीं कर सकते, मगर उसकी देखभाल करके उसको निखार सकते हैं, उसके बहुत ही बढ़िया चमक दे सकते हैं। इसे लगाने के बाद आप देख सकते हो मैंने अपने हाथों में लगा लिया है। इसे लगाने के बाद मैं इसे 10 से 12 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। फिर इसे मैं 2-3 मिनट, ज़्यादा नहीं, 2-3 मिनट हल्के हाथों से इसे स्क्रब मसाज करूँगी ताकि जो भी मेल है ना छुपी वो सारी दूर हो जाए, हमारे हाथ जो है वो चमकने लगे। तो आपको याद रखना है उसे 5-7 मिनट बिल्कुल ही स्क्रब नहीं करना है। वो तो मैंने स्पीड लगाई है इसलिए वीडियो में आप ल, को लग रहा है कि मैं ज़्यादा रगड़ के कर रही हूँ, मगर मैं स्लो ही मैंने धीरे से आराम से इसे मसाज किया हुआ है। और आप देखेंगे कि आपके हाथों में जो भी मेल, धूल मिट्टी गंदगी आपके पैरों में, आपके नेक में, बैक पे है वो दूर हो जाएगी और आपके चेहरे की तरह ये बहुत ही चमकने लगेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर से कर देना ताकि मेरे को मोटिवेशन मिलता रहे। और आपको इसे ट्राई करना है तो कितनी बार करना है आप कहेंगे ये तो नहीं बताया, तो बता देती हूँ खास कि आपको वीक में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार इसे यूज़ करना है, ना कि आपको इसे दो तीन बार यूज़ करना है। इससे हमारी स्किन जो है वो डल पड़ सकती है, तो आपको इसे वीक में सिर्फ और सिर्फ एक बार यूज़ करना है। अगर आपकी स्किन ज़्यादा डल है तो वो भी आपको इसे दो बार यूज़ नहीं करना है। आप रेगुलर करेंगे आपकी स्किन बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी। आप दूसरी भी कोई चीज़ होती है, मैंने skin whitening की एक वीडियो डाली है, आप उसे वीक में दो तीन बार यूज़ कर सकते हैं, मगर इसे आप वीक में सिर्फ और सिर्फ एक बार ही यूज़ करेंगे और अपने फेस पे बिल्कुल ही यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हमने इसमें इनो डाला है जो हमारे फेस पे रेसिस ला सकता है, हमारे फेस की सुंदरता को वो बिगाड़ सकता है। तो आपको इसे बिल्कुल ही फेस पे नहीं लगाना है, मैं आपको ख़ास बता रही हूँ। आप देख सकते हैं मेरे हाथ जो है वो बहुत ही खूबसूरत हो गए हैं, चमकने लगे हैं। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपने रिज़ल्ट मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलना। आप देख सकते हो मेरे हाथ कितने खूबसूरत हो गए हैं। मैं इसे वीक में एक बार या पंद्रह दिन में एक बार तो यूज़ करती हूँ। वैसे तो मैं दूसरी भी चीज़ें केयर करती रहती हूँ, वो भी मैं आपको बताती रहती हूँ। तो आपको ये सब जानने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना और बेल आइकन जो बाजू में है सब्सक्राइब के बाजू में उसे भी प्रेस कर देना, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसकी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और आपके पास जो ऑयल है उसे आप मालिश कर लीजिएगा। Thank you for watching.